सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल और यदि सब्सक्राइब कर लिया है तो नए वीडियो के नोटिफिकेशन मोबाइल में प्राप्त करने के लिए बेल आइकन दबाएं।
साथियों नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका D&K Academy के वीडियोस में। मैं हूं Bhagwat Dangi, founder D&K Academy. बात करेंगे हम हिंदी व्याकरण के 25 मोस्ट आईएमपी MCQs के बारे में और ये है हमारा पार्ट वन, पहला भाग है। इस सीरीज़ में हम प्रत्येक भाग के अंदर कम से कम 25 प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे जो आने वाली जो परीक्षाएं हैं, जो Vyapam के द्वारा जो ली जाती हैं या SSC की या एमपी पुलिस में है या पीएससी में है, और एमपी पुलिस के लिए अलावा यूपी पुलिस में भी आज पूछा जा रहा है और बहुत सारी अन्य अन्य परीक्षाओं में जिस भी परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं जिसमें हिंदी व्याकरण पूछी जाती है उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। क्यों इंपॉर्टेंट वीडियो है? क्योंकि हमने इस वीडियो के अंदर एक एक पॉइंट के ऊपर और जितने भी वस्तुनिष्ठ प्रश्न हैं उनके जो ऑप्शंस हैं जिनसे जिन सभी के बारे में विस्तार से हमने इसमें चर्चा की है। इस पूरी वीडियो का जो आपको पीडीएफ है आपको फ्री पीडीएफ मिल जाएगी और फ्री पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आपको हमारी वेबसाइट www.dkmppsc.com को विजिट करना होगा। साथ ही नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको उपलब्ध कर करवा दी जाएगी उसकी लिंक वेबसाइट की, जहां से आप इसे डाउनलोड कर पाएंगे। आप हमारा फेसबुक पेज ज़रूर लाइक कर लें ताकि आपको जो हमारे अपडेट्स हैं वो मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। बात करें पहले क्वेश्चन की, तो पहला प्रश्न है, देवनागरी लिपि को राष्ट्र लिपि के रूप में कब स्वीकार किया गया था? ध्यान दीजिए, इंपॉर्टेंट है। देवनागरी लिपि आखिर क्या है? देवनागरी लिपि मतलब ये जो देखिए, लिपि अलग होती है और भाषा अलग होती है। लिपि का मतलब होता है जिस तरह से चीज़ों को लिखा जाता है। जैसे कि अंग्रेजी को भी देवनागरी लिपि में लिखा जा सकता है। कैसे लिखा जा सकता है अंग्रेजी को देवनागरी लिपि के अंदर? जैसे लिखा my name. अब ये लिखी क्या है? ये लिखी अंग्रेजी है, भाषा ये अंग्रेजी है, लेकिन लिपि कौन सी है? ये लिपि है देवनागरी, ये कहलाता है। और इंग्लिश किस लिपि में लिखी जाती है? तो रोमन लिपि में इंग्लिश लिखी जाती है। जैसे अगर हिंदी को रोमन लिपि में लिखना होगा तो मेरा नाम, तो ये क्या है? रोमन लिपि में हमने हिंदी भाषा को लिखा। तो देवनागरी लिपि को राष्ट्र राष्ट्र लिपि के रूप में कब स्वीकार किया गया? इसको स्वीकार किया 14 सितंबर उन्नीस सौ उनपचास को। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनपचास को ही जो हिंदी भाषा है उसको राजभाषा के रूप में मान्यता दी गई और उसके बाद 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। 14 सितंबर उन्नीस सौ हिंदी दिवस के रूप में, चौदह सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। देवनागरी लिपि को राष्ट्रीय लिपि के रूप में स्वीकार किया गया और हिंदी भाषा को राजभाषा के रूप में, ध्यान दीजिएगा राष्ट्रभाषा के रूप में नहीं, राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया है। चलिए नियमित बात करें निम्नलिखित में से कौन सी प्रेमचंद की रचना है? तो प्रेमचंद की रचना कौन सी है सब आपको पता है। पंच परमेश्वर जो है वो प्रेमचंद की रचना है, जुम्मन शेख और अलगू चौधरी की बहुत फेमस कहानी है पंच परमेश्वर। वहीं बात करें उसने कहा था, उसने कहा था ये जो रचना है ये चंद्रधर शर्मा गुलेरी की रचना है। ध्यान दीजिएगा, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, इनकी ये रचना है। वहीं ताई की बात करें, ताई भी बहुत फेमस रचना है, आप में से कई लोगों ने पढ़ी होगी। विशंभरनाथ कौशिक जी की ये रचना है, विशंभरनाथ कौशिक की रचना है ताई। खड़ी बोली आपको पता ही है, खड़ी बोली एक भाषा या बोली का नाम है। वीर रस का स्थायी भाव क्या होता है? देखिए वीर रस के स्थायी भाव की बात करें तो रति जो होता है वो श्रृंगार रस का स्थायी भाव है। उत्साह जो है वो वीर रस का स्थायी भाव है, यानी कि उत्साह होता है। हास्य की बात करें तो हास्य खुद एक रस ही, किसी का स्थायी भाव नहीं है। हास्य का स्थायी भाव होता है हास, इसका स्थायी भाव जो होता है हास होता है। और परिहास हास्य का एक प्रकार है। परिहास किसी की मजाक उड़ाना, हंसी उड़ाना, ये परिहास कहलाता है। तो ये अलग अलग इसके रूप हैं वीर रस के। चलिए अगले प्रश्न की बात करें तो भक्तमाल भक्ति काल के कवियों की प्राथमिक जानकारी देता है, इसके रचयिता थे। यानी भक्तमाल एक पुस्तक है, जिस एक ग्रंथ है जिसमें कि भक्ति काल के कवियों की जानकारी मिलती है। साथ में क्योंकि भक्ति काल के कवि वही लोग थे जो उस समय के संत थे, जैसे कि सूरदास, तुलसीदास, मीरा, कबीर, रा, रामानंद और ये सारे जो लोग हैं ये भक्ति काल के कवि थे। तो इनके बारे में बहुत विस्तार से इसके बारे में बताया गया है। तो ये लिखा है नाभादास थे। नाभादास जो थे वो डोम जाति के थे। डोम एक जाति होती है, डोम जाति के थे। और इन्होंने उस समय रामानंद के बारे में भी इसमें उल्लेख किया गया है, नंददास के बारे में भी उसमें उल्लेख किया गया है, वल्लभाचार्य के बारे में भी, कबीर के बारे में, मीरा के बारे में, तुलसीदास के बारे में, रसखान के बारे में, बहुत सारे जो उस समय के कवि थे उनके बारे में काफ़ी विस्तार से चर्चा की गई है इस पुस्तक में भक्तमाल में। बात करते हैं अगले प्रश्न की, तो अमीर खुसरो किसके विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है? तो अमीर खुसरो का नाम आप सभी लोगों ने सुना होगा, बहुत फेमस पर्सनालिटी अमीर अमीर खुसरो रहे हैं। और इन्होंने जो जिस भाषा के लिए अग्रणी भूमिका निभाई है वो है खड़ी बोली। खड़ी बोली या फिर हिंदी या फिर हिंदवी।
हिंदवी कहते थे। इसके लिए बहुत इम्पोर्टेंट जो सल्तनत काल था, दिल्ली सल्तनत, दिल्ली सल्तनत का काल, उस समय अमीर खुसरो रहे हैं और बहुत महत्वपूर्ण और बहुमुखी प्रतिभा के धनी ये थे, कविताएं लिखते थे ये। और इनके इन्होंने कम से कम आठ सुल्तानों के राज्य के अंदर काम किया है, तो बहुत सारे सुल्तानों को इन्होंने देखा है। त्रिपुरा की राजभाषा की बात करें तो त्रिपुरा की जो राजभाषा है या आधिकारिक भाषा है कोक बरोक है। कोक बरोक जो वहाँ की राजभाषा है। और ध्यान दीजिएगा ये राजभाषा भारत की 22 भाषाओं में शामिल नहीं है जो उनको संविधान में शामिल किया गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर सात की बात करें तो शुद्ध शुद्ध शब्द क्या है, यानी कि शुद्ध वर्तनी किसकी है? तो कवित्री ये शुद्ध नहीं है, ध्यान दीजिएगा ये शुद्ध नहीं है। अगर शुद्ध की बात करें तो कवयित्री, कवयित्री जो है शुद्ध से शुद्ध है और कवि का ये अपोजिट होता है, यानी कवि जो आ, मेल आ, जो आ, पुरुष जो होते हैं उन्हें कवि कहा जाता है और जो फीमेल्स होती हैं उन्हें कवयित्री कहा जाता है। तो पढ़ते समय इसको जरूर ध्यान दीजिएगा, कवयित्री, कवियित्री नहीं कहा जाता, कवयित्री कहा जाता है, क्योंकि हिंदी एक ऐसी भाषा है जिसमें जो बोला जाता है वही लिखा जाता है, तो कवयित्री कहा जाता है। चलिए इतिहास शब्द का शुद्ध विशेषण क्या है? इतिहास शब्द के शुद्ध विशेषण की हम बात कर रहे हैं। सबसे पहले समझेंगे विशेषण कौन क्या होता है। विशेषण वो होता है जो किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है। जैसे राम तेज है तो उसने क्या बताया? विशेषता बताई किसकी? राम की, कि राम तेज है या राम गोरा है। तो इतिहास शब्द जो है इसका विशेषण बताने वाला जो शब्द है यहाँ पर आप देखेंगे ऐतिहासिक नहीं है, इतिहासक नहीं है, ऐतिहासिक नहीं है, ऐतिहासिक ये जो है ये इसकी विशेषता बताने वाला सही शब्द है। बात करें अगला प्रश्न जो है क्वेश्चन नंबर नौ, नवनीत शब्द का सही अर्थ क्या है? नवनीत किसे कहते हैं? तो ध्यान दीजिएगा घी को नवनीत नहीं कहते, नवीन को नवनीत नहीं कहते, आकाश को नवनीत नहीं कहते, मक्खन या माखन जो होता है उसको नवनीत कहा जाता है और उसका सही अर्थ है माखन। प्राचीन का विलोम क्या है? प्राचीन का विलोम की बात करें तो अप्राचीन प्राचीन का विलोम नहीं है, अति प्राचीन नहीं है, प्राचीन नहीं है, अर्वाचीन। अर्वाचीन का मतलब होता है नवीन, नवीन या फिर नूतन, तो अर्वाचीन जो है वो प्राचीन का विलोम है। चलिए अगले प्रश्न की बात करें तो मनुष्यता का विपरीतार्थक शब्द क्या है? विपरीतार्थक शब्द मतलब जो मनुष्यता के विपरीत अर्थ देता है, यानी मनुष्यता का उल्टा अर्थ जो देता है। तो ध्यान दीजिएगा मनुष्यता का उल्टा अर्थ अमनुष्यता नहीं देता, क्रूरता नहीं देता, आदि मानवता नहीं देता। जो बर्बरता होती है, यानी हम कहते हैं कि वो व्यक्ति तो यार उसकी इंसानियत ख़त्म हो गई, इतना बर्बर हो गया, तो बर्बरता यानी तो जो होता है वो मनुष्यता का विपरीतार्थक होता है। संविधान में हिंदी को कहा गया है, तो संविधान के अंदर हिंदी को क्या कहा गया है? क्या राष्ट्रभाषा कहा गया है? तो संविधान के अंदर हिंदी को राष्ट्रभाषा नहीं कहा गया है, देश भाषा नहीं कहा गया है, राजभाषा कहा गया है, देवभाषा भी नहीं। राजभाषा क्या होती है? वो भाषा जो किसी भी देश की घोषित भाषा हो और जिसमें उस देश के जो राजकीय प्रयोजन होते हैं वो काम किया जाता है, तो वो है हिंदी राजभाषा। लेकिन हिंदी के साथ दुर्भाग्य ये रहा है कि जब ये व्यवस्था की गई थी कि हिंदी देश की राजभाषा होगी, उस समय अंग्रेजी को 15 वर्ष यानी कि उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ पैंसठ तक के लिए कामकाज की भाषा बनाया गया था। लेकिन वर्तमान में भी सारा कामकाज भारत के अंदर अंग्रेजी में ही होता है और ये भारत का बहुत बड़ा दुर्भाग्य है। बाकी राजभाषा जो है हिंदी है। ध्यान दीजिएगा, भारत की राष्ट्रभाषा की बात करें तो राष्ट्रभाषा हिंदी को माना जाता है, हिंदी ऑफिशियली राष्ट्रभाषा नहीं है। ये सरकार के द्वारा एक आरटीआई लगाई गई थी, उसमें सरकार के द्वारा जानकारी दी गई है कि कोई भी भाषा भारत की राष्ट्रभाषा नहीं है। हम हिंदी को मानते हैं लेकिन हिंदी राष्ट्रभाषा नहीं है। आ, जो आ, संविधान के निर्माता जिन्हें कहा जाता है भीमराव अंबेडकर साहब, वो चाहते थे कि संस्कृत राजभाषा बने। ध्यान दीजिएगा, चाहते थे, ना कि उन्होंने बनाई या लिखी या माना गया। तो माना कुछ भी नहीं गया है। हिंदी को माना जाता है, राष्ट्रभाषा ऑफिशियली नहीं है। चलिए अब बात करें राजभाषा आयोग के अध्यक्ष कौन थे, तो सबसे पहले अध्यक्ष जो राजभाषा आयोग के थे वीजी खरे थे। वीजी खरे जो थे वो राजभाषा आयोग के पहले अध्यक्ष थे। फजल अली, केम पन्निकर, हिंद्रनाथ कुंजरू, इन तीनों की बात करें तो ये जो तीनों थे ये जो राज्य पुनर्गठन आयोग बना था, राज्य पुनर्गठन आयोग, उसके सदस्य थे। राज्य पुनर्गठन आयोग के सदस्य थे। उन्होंने जो फजल अली थे वो उसके अध्यक्ष थे। उर्दू किस भाषा का शब्द है? देखिए उर्दू एक भाषा है लेकिन उर्दू एक दूसरी भाषा का शब्द है, तो उर्दू जो है वो है तुर्की भाषा का शब्द। ध्यान दीजिएगा, तुर्की भाषा का शब्द है। भारत के अंदर जो तुर्की आए थे उन्होंने उर्दू भाषा का प्रयोग किया और उर्दू भाषा का शाब्दिक अर्थ होता है शाही शिविर, शाही शिविर या खेमा। तो शाही शिविरों में जो भाषा बोली जाती है, यानी जिस भाषा का यूज़ किया जाता था वो उर्दू थी, तो इसलिए उर्दू जो है एक तुर्की भाषा का शब्द है। हिंदी भाषा की बोलियों के आधार पर छत्तीसगढ़ी बोली जाती है। तो छत्तीसगढ़ी कहाँ बोली जाती है? छत्तीसगढ़ी जो बोली जाती है पूर्वी हिंदी में छत्तीसगढ़ी मानी जाती है। पूर्वी हिंदी में और कौन कौन सी बोलियाँ हैं छत्तीसगढ़ी के अलावा? अवधी है और क्या है, बघेली है।
पश्चिमी हिंदी की बात करें तो पश्चिमी हिंदी के तहत माना जाता है कन्नौजी को, कन्नौजी पश्चिमी हिंदी में आती है, साथ में बुंदेली, खड़ी बोली, हरियाणवी, हरियाणी या हरियाणवी जिसे कहते हैं, ब्रजभाषा, और हरियाणवी को ही जाटू कहते हैं या फिर बांगर बांगरू भी इसे कहा जाता है। वहीं पहाड़ी हिंदी की बात करें तो पहाड़ी हिंदी के अंदर जो आती है पहाड़ी हिंदी आती है, कुमायूनी आती है, कुमाऊनी आती है और गढ़वाली जो है वो आती है। दो भाषाएं आती हैं इसके तहत। वहीं राजस्थानी हिंदी की बात करें तो राजस्थानी हिंदी के अंदर मेवाड़ी, मेवाड़ी जिसे पश्चिमी राजस्थानी कहा जाता है, माफ कीजिएगा मारवाड़ी, ये मारवाड़ी है, मेवाड़ी नहीं, पश्चिमी राजधानी मारवाड़ी। और उसके बाद दूसरी जो भाषा है उसे जयपुरी, जयपुरी या ढंडाही, ढंढा, ढंडाड़ी, ढंडाड़ी कहा जाता है। ये पूर्वी राजस्थानी इसको कहा जाता है। तीसरी जो है मेवाती है जिसे उत्तरी राजस्थानी कहा जाता है। चौथी मालवी है जिसे दक्षिणी राजस्थानी कहा जाता है। तो ये इनके भाग हैं। चलिए बात करें थे घनिष्ठ की उत्तरावस्था क्या है। घनिष्ठ शब्द है उसकी उत्तरा, उत्तरा का मतलब होता है उससे छोटी, कम, कमतर। उत्तर का मतलब, उत्तरा का मतलब होता है छोटी, कम, कमतर। तो घनिष्ठ की जो उत्तरावस्था वो होगी वो होगी घनिष्ठतर। ध्यान दीजिएगा, घनिष्ठतर जो होगी घनिष्ठ की उत्तरावस्था होगी और उच्चावस्था होगी घनिष्ठतम। चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? चौपाई एक इम्पॉर्टेंट है। चौपाई के जो प्रत्येक चरण होते हैं, चौपाई के अंदर चार चरण होते हैं, ध्यान दीजिएगा। चौपाई के प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं। और चौपाई का एक शानदार सा नियम समझ ले आप इसे, नियम ये है कि जो चौपाई होती है उसके अंत में लघु गुरु होता है। जैसे मैं एक चौपाई बोलूं, मंगल भवन अमंगल हारी द्रवहु सुदशरथ अजर बिहारी, तो ये जो है इसके अंदर अंत में लघु गुरु रहेगा। अगले की बात करें, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, इसमें कौन सा अलंकार है? बड़ा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, संभवतः आपको पता होगा। ये पूरा के पूरा जो वाक्य है, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरे मोती मानस चून, ये पूरा है। और इसी में पूछा जाता है कि कौन सा अलंकार है। देखिए अब हम इसको बहुत अच्छे से आपको इसको समझना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर दो अलंकार ऐसे हैं जिन्होंने जिनमें आप उलझ सकते हो, एक है श्लेष और दूसरा है यमक। चलिए सबसे पहले बात करते हैं श्लेष अलंकार की। तो ये जो अलंकार है वो श्लेष अलंकार है। श्लेष अलंकार की विशेषता ये होती है कि जहाँ पर एक ही शब्द के दो अलग अलग अर्थ निकले वो श्लेष अलंकार होता है। श्लेष का अर्थ होता है चिपकना, ठीक है, श्लेष का अर्थ है चिपकना। तो जहाँ पर कोई एक दोहा है, चौपाई है, छंद है जिसमें कि एक शब्द एक ही बार आया है और उसके दो अलग अर्थ निकलते हैं, ध्यान दीजिएगा शब्द एक ही बार आना चाहिए। अब यहाँ पर आप बोलेंगे कि रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सुन, पानी गए ना उबरे मोती मानस चून। यहाँ तो तीन बार पानी आ गया, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर पानी तीन बार नहीं आया, इस पानी का अर्थ कुछ नहीं निकलता, इस पानी का अर्थ भी कुछ नहीं निकलता। उसकी लाइन के बाद दूसरी लाइन में जो पानी आता है, पानी गए ना उबरे मोती मानस चून, उस पानी का अर्थ तीन बार अलग अलग निकलता है। एक बार उस पानी का अर्थ जो होता है मोती के लिए चमक होता है। उसके बाद बात करें उसी पानी का अर्थ मानव के लिए इज्जत होता है, मनुष्य के लिए, और चूने के लिए साधारण पानी होता है, चूना, मोती मानस चून। तो उस जो दूसरी लाइन का पानी है उसके बारे में बात चल रही है और उस पानी के तीन अलग अलग अर्थ बनते हैं। चलिए यमक की बात कर लें तो यमक में और इसमें केवल इतना अंतर है कि यमक में जो पूछा जाता है, यमक के अंदर जो होता है उसमें अलग अलग बार कोई शब्द आता है और उसका अलग अलग अर्थ निकलता है। ध्यान दीजिएगा श्लेष में एक ही बार शब्द आता है और एक ही अलग अलग अर्थ निकलता है, लेकिन यमक में दो बार शब्द आता है और दोनों बार उसका अर्थ अलग अलग होता है। श्लेष को एक और उदाहरण से, सिंपल से उदाहरण से मैं आपको समझाना चाहूँगा, जिसे पूछता है एक शब्द बोलूँ मैं कि प्रियतमा जरा बतला दो मेरा लाल कहाँ है। तो यहाँ पर जो लाल है, मेरा लाल कहाँ है, लाल के दो अर्थ हो सकते हैं। एक अर्थ तो ये हो सकता है कि वो अपने बेटे के बारे में पूछ रहा हो, दूसरा अर्थ ये हो सकता है वो किसी रत्न के बारे में पूछ रहा हो, रत्न को भी लाल कहा जाता है। तो शब्द एक ही है, उसके अर्थ दो हो गए। लेकिन जो यमक अलंकार है इसके अंदर दो शब्द यूज़ किए जाते हैं, जैसे कनक कनक थे सोगुने, मादकता अधिकाय, यो खाए बोराय नर वो पाए बोराय। तो यहाँ पर कनक कनक दो बार यूज़ किया गया है, ध्यान दीजिएगा, कनक और कनक। तो इसमें एक कनक का अर्थ कुछ और है और एक कनक का अर्थ कुछ और है। एक कनक का अर्थ है धतूरा और एक कनक का अर्थ है सोना। तो यहाँ पर इसको अलग अलग अर्थों में दो बार यूज़ किया गया। उसी तरह से एक और सिंपल सी भाषा में आप समझ लें कि तुम्हारी नौकरी के लिए कह रहा था सालों सालों से। तो यहाँ पर दो शब्द आए जो अलग अलग अर्थ दे रहे हैं कि तुम्हारी नौकरी के लिए कह रहा था सालों सालों मतलब उसको जो एक टाइप की गाली जो होती है वो यूज़ की है एक सालों में, और सालों से का मतलब है कई समय से, ठीक है। तो यहाँ पर दो बार आ, उसमें यूज़ किया गया है। तो यहाँ पर या फिर इसका उल्टा भी हो सकता है, जैसे पहले वाला सालों हो और दूसरा वाला वर्ष के काउंट, ईयर्स के रूप में काउंट किया जाए, तो ये हो सकता है। अनुप्रास अलंकार की बात करें तो अनुप्रास अलंकार भी बहुत ही इंपॉर्टेंट अलंकार है। देखिए अनुप्रास अलंकार में क्या होता है, जो एक ही वर्ण, ध्यान दीजिएगा वर्ण मतलब एक अक्षर जो बार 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 आता है उसे अनुप्रास कहते हैं। बार बार किसी वर्ण आता है, जैसे चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही है जलथल में, तो यहाँ पर चा वर्ण के ऊपर बार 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 आ रहा है, या चारू चंद्र चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांदनी रात में चांदी की चम्मच से चटनी चटाई, तो यहाँ पर भी चा वर्ण की जो आ, बार बार आ रहा है वो कहलाता है अनुप्रास अलंकार। अतिशयोक्ति अलंकार आपको पता है कि जब किसी भी चीज़ को हम बढ़ा चढ़ाकर पेश करते हैं तो वो कहलाता है अतिशयोक्ति अलंकार। जैसे हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, लंका सगरी जल गई और गए निशाचर भाग, तो ये हो गई अतिशयोक्ति अलंकार। चलिए ईदगाह कहानी के रचनाकार जो हैं उनके बारे में हम बात करते हैं तो आप सभी को पता होगा ईदगाह कहानी बहुत फेमस कहानी है और इसके जो रचनाकार हैं मुंशी प्रेमचंद है। अवधी भाषा का सर्वाधिक लोकप्रिय महाकाव्य कौन सा है? तो अवधी भाषा का सबसे लोकप्रिय महाकाव्य है रामचरितमानस और रामचरितमानस की जो रचना की थी वो तुलसीदास जी को, गोस्वामी तुलसीदास जी के द्वारा इसकी रचना की गई थी। और तुलसीदास जी की पत्नी का नाम रत्नावली था, यह ध्यान दीजिएगा रत्नावली था। और उन्हीं ने ज्ञान दिया था कि मुझ में जितनी प्रीत लगाते उतनी राम में लगा लेते तो तुम्हारा भला भला ही हो जाता। तो ये अगले प्रश्न की बात करें तो मुख रूपी चांद पर राहु भी धोखा खा गया, पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? फिर एक और अलंकार आ गया। संभवतः आज आपके अधिकतर जो अलंकार हैं वो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाने वाले हैं, आप निश्चिंत रहें। तो चलिए श्लेष अलंकार को तो हमने समझ लिया कि श्लेष अलंकार क्या होता है। जब एक शब्द का अलग अलग अर्थ निकलता है तो वो कहलाता है श्लेष अलंकार। यहाँ पर ये जो अलंकार है इसकी बात करें तो इसमें है रूपक अलंकार। ध्यान दीजिएगा इसमें क्या है, रूपक अलंकार। रूपक अलंकार क्या होता है? रूपक अलंकार उस अलंकार को कहा जाता है जब दोनों चीज़ों के अंदर कोई अंतर ही ना रहे, दोनों के बीच इतनी, जैसे यहाँ पर मुख रूपी चांद पर राहु भी धोखा खा गया, तो राहु ने जब किसी को देखा तो जो चेहरा, चेहरे की उपमा किससे दी गई, चांद की, तो चेहरा ऐसा हो गया कि राहु को भी समझ में नहीं आया कि ये चांद है या चेहरा है। तो यानी दोनों इस तरह से एक दूसरे में एकाकार हो गए कि समझ में ही नहीं आ रहा है कि कौन क्या है। तो वहाँ पर क्या होता है, रूपक अलंकार होता है। वहीं उपमा अलंकार की बात करें तो उपमा अलंकार इस हद तक नहीं जाता। उपमा अलंकार में भी चीज़ें यही होती हैं, एक चीज़ की उपमा किसी दूसरे चीज़ से दी जाती है लेकिन वो एकाकार नहीं होता। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर एकाकार हो गया, मिल गया, अलग करना मुश्किल है, लेकिन उपमा में एकाकार नहीं होता। जैसे सागर सा गंभीर हृदय हो, यहाँ पर एक सागर सा गंभीर हृदय हो, तो हृदय की उपमा किससे दी गई है, सागर से दी गई है। तो लेकिन ये नहीं कि सागर जो हृदय है उसको सागर बना दिया गया है, यहाँ पर सागर की उपमा दी गई है, उसके जैसा बताया गया है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। इसमें रूपक में दोनों के बीच में कोई अंतर नहीं रहता। चलिए अब बात करते हैं वक्रोक्ति की। वक्रोक्ति बहुत ही इंपॉर्टेंट और बड़ा बड़ा शानदार टाइप का अलंकार है। वक्रोक्ति में दो अलंकार होते हैं, एक तो श्लेष वक्रोक्ति होती है और दूसरी जो होती है काकू वक्रोक्ति होती है। चलिए सबसे पहले समझते हैं श्लेष वक्रोक्ति को। श्लेष वक्रोक्ति ये होती है कि जब मैंने कहा कुछ और, ठीक है, और आपने उसे सुना आ, समझा कुछ और। ध्यान दीजिएगा, सुना नहीं समझा कुछ और है। सुनना काकू वक्रोक्ति है और समझना श्लेष वक्रोक्ति अलंकार है। जैसे मैं एक उदाहरण के द्वारा समझाते हैं कि हे गिरजा, गिरजा भिक्षु कहाँ है, ठीक है, हे गिरजा भिक्षु कहाँ है, बलि द्वार गया है आज रमा। ध्यान दीजिएगा, ये दो बातें हो रही हैं, परिहास हो रहा है या कटाक्ष कह सकते हैं माता पार्वती के बीच में और माता लक्ष्मी के बीच में। माता पार्वती से लक्ष्मी जी कह रही हैं कि हे गिरजा, गिरजा यानी कि गिरी के पर्वत की पुत्री, भिक्षु यानी कि भगवान शंकर कहाँ है। तो उन्होंने उनको जवाब दिया, क्या जवाब दिया कि बलि द्वार गया है आज रमा, यानी कि भिक्षु बलि के द्वार पर गया हुआ है। बलि कौन? राजा बलि, उसके द्वार पर गया है। क्यों गया है? वहाँ पर द्वारपाल बनकर गया, बामन का अवतार लेकर बलि के पास मांगने को गया है। जो भगवान विष्णु ने बामन अवतार लिया था उसकी बात पार्वती जी ने उनको कह दी। यानी कि सिंपल सा समझ में ये आया कि लक्ष्मी जी ने उन, उनसे पूछा भगवान शिव के बारे में और उन्होंने बता दिया भगवान विष्णु के बारे में पार्वती ने। तो इन्होंने इनके पति का पूछा, उन्होंने उनके पति का बता दिया। तो ये जो व्यवस्था कहलाई, यहाँ पर भिक्षु का जो है एक ने अर्थ निकाला शिव और दूसरे ने अर्थ निकाला विष्णु। तो ये व्यवस्था कहलाई जो है श्लेष अलंकार, श्लेष वक्रोक्ति। ध्यान दीजिएगा, श्लेष अलंकार नहीं, श्लेष वक्रोक्ति, वक्रोक्ति का एक प्रकार है। वहीं काकू की बात करें तो काकू क्या होता है, बहुत सिंपल सा होता है। इसमें जब सामने वाले के मुंह से कोई बात निकली तो उसका सुनने में कोई दूसरा फर्क पड़ गया। ध्यान दीजिएगा, सुनने में फर्क पड़ा, समझने में फर्क नहीं पड़ा है। सुनने में फर्क पड़ा था उसे कहते हैं काकू वक्रोक्ति। और बहुत आसानी से इसको समझ सकते हैं। जैसे उदाहरण है इसका कि नंदन समर्थ नहीं, ध्यान दीजिएगा, नंदन समर्थ नहीं, ये एक वाक्य है और ये ऐसा लिखा गया है। तो उसको कहता है, दूसरा इसे सुनता है नंदन समर्थ नहीं और क्वेश्चन मार्क लिखा गया है। अब इन दोनों में अंतर क्या है, ध्यान दीजिएगा। जब मैं कहता हूं कि नंदन समर्थ नहीं, तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि भाई नंदन के पास उतनी क्षमता नहीं है वो कर सके। लेकिन उसी को अगर क्वेश्चन मार्क की तरह बोल जाए कि नंदन समर्थ नहीं, ध्यान दीजिएगा किस तरह से बोला जाए, नंदन समर्थ नहीं, तो मतलब मैं कहना चाह रहा हूं कि नंदन समर्थ है। जैसे कि आप कहें कि यार सहवाग जो है वो सिक्स नहीं मार सकता, तो मैं उसको ऐसे आश्चर्य के रूप में कहूँगा, क्वेश्चन मार्क लगा दूंगा, सहवाग सिक्स नहीं मार सकता, मतलब मैं कहना चाह रहा हूँ सहवाग सिक्स मार सकता है, ठीक है। तो ये जो काकू वक्रोक्ति यही होती है। तो इसमें बहुत सिंपल है पहचानना, इसमें पीछे की तरफ ये होगा, हमेशा एक क्वेश्चन मार्क लगा रहा और दोनों एक जैसे लिखे होंगे, लेकिन दूसरे में क्वेश्चन मार्क जरूर होगा, और ये कहलाती है काकू वक्रोक्ति।
चलिए अगले प्रश्न की बात करें, जहां किसी वस्तु का लोक सीमा से इतना बढ़कर वर्णन किया जाए कि वह असंभव की सीमा को पार कर जाए तो वहाँ कौन सा अलंकार होता है? तो आप ध्यान दीजिएगा, वहाँ अतिशयोक्ति अलंकार नहीं होता, वहाँ होता अतियुक्ति अलंकार। अतिशयोक्ति और अतियुक्ति अलंकार के अंदर सिर्फ इतना सा फर्क होता है कि अतिशयोक्ति अलंकार ऐसी ऊंची नीची फेंकी जाती है जो कि जो कि पॉसिबल भी हो सकती है। ध्यान दीजिएगा, होता ना जो एक दोस्त होता है जो बहुत ही ज़्यादा ऊंची नीची फेंकी फेंकता है, तो जो पॉसिबल हो सकता है, जो पॉसिबल की सीमा में, वो अतिशयोक्ति अलंकार है। लेकिन कोई इतनी ही ऊंची फेंक दे कि साहब मैं तो कल चांद पर होके आ गया और ये बिल्कुल पूरे विश्वास के साथ कह रहा है, तो वो पॉसिबल नहीं है भैया कि बिना उसके किसी का चांद पे जाना पॉसिबल है, ये नहीं कह रहा हूँ, लेकिन कोई अगर कहता है कि मैं जाके आ गया तो पॉसिबल नहीं। एक ही बार अभी तक इंसान धरती से चांद पर गए हैं, कल तो कोई नहीं गया। तो ये होती है अतियुक्ति, यानी इतनी ऊंची नीची फेंकना जिसकी कोई हद नहीं, जिसे झेला ना जा सके। चलिए बात करते हैं हम विरोधाभास अलंकार की। विरोधाभास अलंकार एक ऐसा अलंकार है जहाँ पर क्या होता है कि किसी बात को इस तरह से कहा जाता है कि विरोध, उसमें विरोध ना होने पर भी विरोध हमें दिखाई देता है। हम जो बात कर रहे हैं उसके अंदर एक्चुअल में कोई विरोध नहीं है, लेकिन जिस तरह से उसको कहा गया है वहाँ विरोध हो जाता है। कैसे? जैसे मोहब्बत एक मीठा जहर है, यहाँ पर इन्होंने लिखा मोहब्बत एक मीठा जहर है। ध्यान दीजिएगा, जहर कभी मीठा नहीं होता। यहाँ पर कहने वाले को इनमें कोई कॉन्ट्रैक्शन नहीं करना था, वो अपनी बात कहना चाह रहा था, लेकिन उसने क्या कहा, मोहब्बत एक मीठा जहर है, लेकिन लिखने में हमें क्या समझ में आ रहा है, जहर और मीठा पॉसिबल ही नहीं है, विरोध का हमें दिखाई दे रहा है। तो ये जो कहलाता है विरोधाभास। वहीं उत्प्रेक्षा अलंकार की बात करें तो उत्प्रेक्षा अलंकार एक उसी तरह से बड़ा इंपॉर्टेंट अलंकार है। देखिए उत्प्रेक्षा अलंकार में भी उपमा उपमान मतलब किसी चीज़ की किसी और से तुलना की जाती है, लेकिन यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट होता है इसको समझने के लिए आप सिंपल सा समझ सकते हैं, जानो या मानो इसमें लगाए जाते हैं, जानो मानो जानो इस टाइप से। कैसे? जैसे कि उदाहरण समझ ले कि उस काल मारे क्रोध के, उस काल यानी कि उस समय, मारे क्रोध के यानी गुस्से से कांपने लगा उनका बदन, उनका बदन क्या लगा, कांपने लगा, मानो हवा के वेग से सोता सागर जागने लगा। तो यहाँ पर ये मानो शब्द आया, उसने उपमा दी है कि किस तरह से कांपने लगा, जैसे कि जो हवा तेज चली है, हवा के वेग से जो सागर में हिलोरे या लहरें आती हैं, उस तरह से उनका शरीर कांपने लगा। तो ये जानो मानो ये शब्द उत्प्रेक्षा अलंकार में जरूर पूछे जाते हैं। स्थायी भावों की कुल संख्या कितनी है? ध्यान दीजिएगा, स्थायी भावों की कुल संख्या उतनी ही है जितने की रस है। स्थायी भाव क्या होते हैं? किसी भी रस को आनंद ग्रहते समय वो एक सी जो अवस्था बनी रहती है, जैसे कोई हास्य रस की हम चीज़ सुन रहे हैं तो हमेशा हंसी जो रहती है, हमारे हास जो रहता है, या वीर रस की सुन रहे हैं तो उत्साह जो मन में बना रहता है पूरे समय, तो वो जो कहलाता है वो स्थायी भाव कहलाता है। तो स्थायी भाव की जो कितनी संख्या है, नौ है।
जितने रस हैं। धनाक्षरी छंद किस प्रकार का छंद है? छंद का एक प्रकार है धनाक्षरी छंद, और ये जो है वार्णिक या वर्णित छंद कहलाता है, वना मात्रिक नहीं होता या मिश्र नहीं होता, वर्णित होता है धनाक्षरी छंद। चलिए अंतिम प्रश्न की बात करें तो अनिल का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो अनिल का पर्यायवाची ध्यान दीजिएगा, अनिल का पर्यायवाची जो है पावस नहीं है, चक्रवात नहीं है, अनल नहीं है, पवन है। और अनल का मतलब होता अग्नि, ध्यान दीजिएगा, अनल मतलब आग, अग्नि, लेकिन अनिल मतलब हवा, वायु, पवन, समीर। तो ये इसमें अंतर है। तो अनिल मतलब हवा। तो आज का ये हमारा वीडियो यहीं समाप्त होता है। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो इसे आप लाइक ज़रूर करें, साथ में शेयर करें और हमें कमेंट करके बताएं कि ये सीरीज़ आपको कैसी लग रही है। यदि ये सीरीज़ आपको पसंद आती है तो ज़रूर ज़रूर हमें कमेंट करें ताकि हम इसे कंटिन्यू कर सकें। साथ में आपके सुझाव भी हमें आप दे सकते हैं। चलिए आज की बात करेंगे हम यहीं समाप्त। आप देख रहे थे D&K Academy, जो है नंबर वन जी के चैनल। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।